नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Garima IAS यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, हम लोग MCQs को देख रहे हैं। इससे पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने हड़प्पा काल से संबंधित चीज़ों के बारे में देखा था, यानी प्रश्नों के बारे में देखा था, जो upsc, bpsc, जेपीएससी या यूपीपीसीएस के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, ध्यान में रखिएगा। तो चलिए हम लोग एक एक करके लगाते हैं और आप लोग अगर इसको लगाते हैं तो बताइए कि आपका कमेंट बॉक्स में कितना सही होता है। तो चलिए हम लोग एक एक करके देख लेते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग कि मैंने लिखा है वैदिक काल, ये आप लोग को समझ में आ रहा होगा। वैदिक काल जो था फ्रेंड्स वह 1500 ईसा पूर्व से लेकर के 600 ईसा पूर्व तक रहा है, जिसमें ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल दो भागों में बांटा गया है। तो आइए एक एक प्रश्नों को देखने का प्रयास करते हैं। सबसे पहला जो प्रश्न है वह है फ्रेंड्स, वैदिक भजनों या मंत्रों के संग्रह को क्या कहा जाता है? ए में जन्नती, बी में संहिता, तीन में बाली और डी में विधाता। क्या होगा इसका आंसर? तो संहिता होगा, ध्यान में रखिएगा। वैदिक भजनों या मंत्रों के संग्रह को क्या कहा जाता है? तो संहिता। याद हो गया होगा आप लोगों को। चलिए आगे चलते हैं। दो नंबर प्रश्न को देख लीजिए। दो नंबर प्रश्न में है, ऋग्वेद में गविष्टि शब्द युद्ध के लिए था, जिसका अर्थ क्या है? तो ए में गौशाला, बी में चारागाह, डी में सी में गायों की खोज या डी में गायों के ऊपर लगने वाला टैक्स यानी कर। इसका आंसर गायों की खोज होगा फ्रेंड्स, ध्यान में रख लीजिएगा। गविष्टि शब्द का युद्ध के लिए था, जिसका अर्थ जो है गायों की खोज, यह होगा। आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं, तीन नंबर। तीन नंबर प्रश्न है फ्रेंड्स, प्रद्योत किस महाजनपद का राजा था? ए में काशी, बी में कौशल, सी में मगध, डी में अवंती। इसका आंसर अवंती हो जाएगा फ्रेंड्स। अवंती महाजनपद जो है फ्रेंड्स वर्तमान में मध्य प्रदेश जो मालवा का क्षेत्र है वहां पर अवस्थित था, ध्यान में रखिएगा। इसकी राजधानी दो थी फ्रेंड्स, दो जगह इसकी राजधानी थी, एक राजधानी उज्जैन और दूसरी की राजधानी फ्रेंड्स थी, एक का उज्जैन था और दूसरा का उसका महिष्मती था राजधानी, ध्यान में रखिएगा। चार नंबर प्रश्न को देख लेते हैं, अलवार किस भारतीय देवता के भक्त थे? ए में शक्ति, बी में शिव, सी में विष्णु, डी में ब्रह्मा। तो इसका आंसर विष्णु होगा, ध्यान में रखिएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं पांच नंबर। पांच नंबर प्रश्न में है फ्रेंड्स, वैदिक काल में आठ प्रकार के विवाह होते थे, उनमें से कौन सा विवाह प्रेम विवाह है यानी लव मैरिज? ए में ब्रह्म विवाह, बी में गंधर्व विवाह, सी में दैव विवाह, डी में आर्य विवाह। तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स बी, गंधर्व विवाह, ध्यान में रखिएगा। छह नंबर प्रश्न को देख लेते हैं अब। छह नंबर प्रश्न में फ्रेंड्स, वैशाली निम्न में से किस महाजनपद की राजधानी थी? ए में वज्जी, बी में कौशल, सी में काशी, डी में मगध। इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वज्जी, जो फ्रेंड्स पटना में बिहार जो है गंगा बिहार से गुजरती है फ्रेंड्स, आप सभी को पता है बिहार को दो भागों में बांटती है, उत्तर और दक्षिणी बिहार। उत्तर बिहार में फ्रेंड्स ये स्थित था वज्जी, जो कि अभी वर्तमान में बिहार में जो मुजफ्फरपुर जिला है और वैशाली जिला है वही क्षेत्र आता था इसके अंतर्गत।
सात नंबर प्रश्न को देख लेते हैं। सात नंबर प्रश्न है फ्रेंड्स, ऋग्वेद में कितने पुस्तकों या मंडलों में विभाजित किया गया है? ऋग्वेद को कितने पुस्तक में या मंडलों में विभाजित किया गया है? इसका ऑप्शन है ए में बारह, बी में चौंतीस, सी में आठ, डी में दस। इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर, यानी दस। दस भाग थे फ्रेंड, ध्यान रखिएगा, दस मंडल थे। आठ नंबर प्रश्न को देख लेते हैं। आठ नंबर प्रश्न में है फ्रेंड्स, कौन सा वेद वेद त्रयी का हिस्सा नहीं है? वेद त्रयी फ्रेंड्स ही एक पुस्तक है, ध्यान में रखिएगा। ए में ऋग्वेद, बी में सामवेद, सी में यजुर्वेद, डी में अथर्ववेद। इसका आंसर क्या होगा तो इसे देख लेते हैं। तो इसका आंसर होगा फ्रेंड्स अथर्ववेद, ध्यान रखिएगा, इसका आंसर जो है अथर्ववेद होगा। नौ नंबर प्रश्न है, इसको देख लीजिए, किस वेद के मंत्रों को होत्री या होता द्वारा सुनाया गया था? मतलब कहने का मतलब यह फ्रेंड्स कि जितने भी वेद हैं उसके मंत्रों को पुरोहितों द्वारा सुनाया जाता था। तो जो जो पुरोहित थे उनका अलग अलग नाम था। तो जिसमें से ऋग्वेद के जो मंत्र को सुनाया करते थे फ्रेंड्स, वही जो है होत्री या होता कहलाते थे। ध्यान रखिएगा, इसका आंसर डी हो जाएगा। अब आते हैं दस नंबर प्रश्न पर और आखिरी प्रश्न पर। आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? ए में वीर या योद्धा, बी में श्रेष्ठ या कुलीन, सी में पुरोहित, डी में विद्वान। तो इसका आंसर श्रेष्ठ या कुलीन, जो श्रेष्ठ थे फ्रेंड्स वही उनको कहा जाता था। या जानना, आर्य शब्द का जानना भी अर्थ होता है, ध्यान रखिएगा। यहाँ पर कुलीन तबका भी है, ध्यान में रखिएगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा और बताइएगा। मैं एक सीरीज तो शुरू किया हुआ हूँ, पूरा इतिहास से संबंधित मैं MCQ यहाँ पर लेकर के आने वाला हूँ। और उसके बाद जो है फ्रेंड्स अलग-अलग विषयों पर भी हम लोग अच्छे तरीके से चर्चा करेंगे। तब तक के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ और सुझाव देते रहिए। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार, धन्यवाद।